आज की इस video में हम जानेंगे router के बारे में। router एक नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका इस्तेमाल दो या दो से अधिक कंप्यूटर नेटवर्क के बीच डाटा पैकेट्स को ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। दूसरे शब्दों में कहें तो router एक इंटरनेट नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका प्रयोग कंप्यूटर नेटवर्क के मध्य डेटा पैकेट्स को सेंड या रिसीव करने के लिए किया जाता है। router में एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसकी मदद से डेटा को एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में भेजा जाता है। router एक ऐसा नेटवर्किंग डिवाइस है जो यूजर को इंटरनेट की सुविधा प्रदान करता है, अर्थात इसका प्रयोग यूजर के द्वारा इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए किया जाता है। router की मदद से कोई भी यूजर आसानी से इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है और ज़रूरी डेटा को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में ट्रांसफ़र कर सकता है। router एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में डेटा को डेटा पैकेट्स के रूप में ट्रांसफ़र करता है। आज के समय में इंटरनेट पर जितना भी डेटा है वह डेटा पैकेट्स के रूप में मौजूद होता है। router सबसे पहले डेटा पैकेट्स को एनालाइज करता है और फिर इसको प्रोसेस करता है। इसके बाद जो भी डिवाइस router के साथ आपस में कनेक्ट होती है उन डिवाइस में डेटा को ट्रांसफ़र कर देता है। इसमें डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए राउटिंग प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल किया जाता है। router का इस्तेमाल लैन और वैन में किया जाता है। router दूसरे नेटवर्किंग डिवाइस जैसे कि हब, स्विच आदि की तुलना में महंगा होता है।